नमस्कार दोस्तों संद्या वेज की चर्मियापका स्वागत है आज मैं कच्छे पर पीते की सब्जी की रेसिपी आपकी साथ सेयर करने जा रही हूं पपीता कितना हिल्दी होता है ये सब आपको पता ही है तो चले समादी देख रहेते हैं कि क्या क्या लगती है दो टमातल को बारीदेख कर लिया है लहसुन अदरक और हरीमेज को लिया है फ्वडास जीरा और ये धरिया पाउडर गरम मसाला, हल्दी पाउडर, नमक स्वादी के अनुसार और हरी धर्या को हमने बारी काट लिया है गैस पे पैन रख दिया है और तेल डाल दिया है हमने यह एकी चमच तेल डाला है कम तेल में भी यह सब्धी बहुत टेश्टी बनती है गैस कौन कर देगी पैस फ्लेम में और तेल को थोड़ी देर गरम होने देंगे जब तेल गरम हो जाए ते इसमें डाल देना है यह हरी मिल्च लहसु नौरत राख जीरा डाल देंगे ते भी थोड़ा से चला लेंगे इस तरीके से प्याज डालेंगे जब याज पाथ जाये तो इसमें डाल देना है यह पपीता पपीता डालने के बाद हमने फड़ी जर इसके चलाया है इस तरीके से पांच दिम्या जिता अब डालने गे हल्डी पाउडर इसे भी तरीके सील आदे धनिया पाउडर अच्छे से मिला लिया आप डाल देंगे गरम मसाला ते खोरस चला लेंगे लाने इस तरी किसे डालेंगे टमाटर और नमक आपके निए आपकें सा लेपेते हैं हमने आदर ignorance लमाद लिया है तरीस तरीकर से मिला ले थोड़ा से ठट करके रख campe के लिए memos छेक करते रहेंगे 2 मिनट हो गए हैं हम इसको कोद करेंगे च्रा लेंगel शेट पानी पानी याट कर रहे हैं ताकि पपीदे अच्छे से पाक जाए क्योंकि पपीदे कड़ाप होते हैं कच्छे वाले थोड़ी थोड़ी से हमारे ऐसे पके पके से लग रहे हैं कि यह पका नहीं हुआ है कच्छे ही है और हम इसे धक करके रख देंगे 5-6 मिनट हो गया है पकते हुए और हम इसको पूल करके चेक करेंगे यह देखे हैं हमारी सब्जी तरीके से पक चुकी है पानी जो डाला तो वह बेसे चूप गिया है गैस को उनने बंद कर दिया है सारा धरिया से घानिस कर दें और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है अगर आपको हमाई रेसीपी अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए उसके बगल में छोटी सी घंटी है उसको दबाना बिलकुल मत भूलिए ताकि हमारे नए नए रेसीपी के वीडियो आपको सबसे पहर उसके बढ़ और ए皆さん आपको दुखको दोस्क्राइबे के घंटी है antaुлем अचल के उसके वीडियो भंड़ना पस्ने खाली है ठाक्टेब है गलाव पस पहर में फिले गयर सूपार लेता टेत्य है